नमस्कार दोस्तों, मैं satyendra Singh. दोस्तों, मैं दिल्ली मेट्रो रेलवे में टेक्नीशियन पोस्ट पे पोस्टेड हूं। दोस्तों, कहते हैं ना कि जिसके हौसले बुलंद होते हैं उनकी मंजिल जो है अपने आप कदम चूमेगी। ये लाइन मेरे जीवन में मेरे पे सटीक उतरती है। बचपन में मैं मुश्किल से छह से आठ माह का था, तब मेरे पिताजी का इलेवन केवी के साथ इलेवन केवी के संपर्क में आने के कारण उनके साथ एक दुर्घटना घटी और उसमें उनको अपने हाथ पैर गंवाने पड़े। दोस्तों, हुआ यह कि सात आठ साल तक उनका ट्रीटमेंट चला और आप समझते हैं कि जिस परिवार का जो मुखिया होता है वो अगर सात से आठ साल उसका ट्रीटमेंट चलेगा उनका, तो उस घर की हालत थोड़ी दयनीय हो जाएगी। यही दोस्तों मेरे साथ हुआ। जब मैं मुश्किल से छठी क्लास में जब था तो उस टाइम पे मेरे को मेरे गांव पांच मेरे गांव में जो स्कूल है, जो गवर्नमेंट स्कूल है, वो पांच पांचवी तक की थी उस टाइम पे। आज तो वो बारहवीं तक हो गई। मेरे को बहुत खुशी है, कम से कम जो घटना मेरे साथ घटी वो मेरे छोटे जो भाई बहन है उनके साथ नहीं घट रही है। तो उस टाइम पे दोस्तों मेरे को मेरे गांव से छठी क्लास में मेरे को मेरे गांव से करीबन पांच तीन से चार किलोमीटर दूसरे गांव जो मणकसास था उसमें जाना पड़ता था। उसको जाने के लिए उस टाइम पे दो रुपये आने के, दो रुपये जाने के लगते थे। लेकिन दोस्तों उस टाइम पे ये चार रुपये जुटाना भी मुश्किल हो जाता था। तो उस चक्कर से मेरे पिताजी ने मेरे को अंडे बेचने का बिजनेस करवाया। मैं सुबह जल्दी उठ के चार बजे उठ के मेरा होमवर्क करता था, मेरा स्कूल का काम करता था और सुबह जल्दी उठ के छह बजे उठ के आ, उस टाइम पे स्कूल साढ़े दस बजे लगती थी। तो जल्दी से मेरे पिताजी, मैं जब छठी क्लास में था, उन्होंने एक छोटी परचून की दुकान कर ली थी। तो उसमें मैं नौ साढ़े नौ बजे तक उनकी हेल्प करवाता था। उसके बाद मैं स्कूल जाता। स्कूल से जैसे ही मैं आता था दोस्तों, साढ़े चार बजे छुट्टी होती, मैं साढ़े पांच बजे घर पहुंचता, साढ़े पांच छह बजे तक आते ही बस वही नित्य कर्म, मतलब अंडों का जो मेरा छोटा एक बिजनेस था उसको मैं शराब के ठेके के सामने लगाता था। आज ठेके जो है आठ बजे बंद हो जाते हैं। उस टाइम पे दोस्तों ठेके को लिमिट नहीं थे टाइम का। उस टाइम पे मैं साढ़े ग्यारह बजे तक, बारह बजे तक ठेके पे अंडे बेचता था। दोस्तों मैं आपको ये नहीं कहना चाह रहा कि मैं अंडे बेचता था और कुछ करता था। मैं आपको ये कहना चाह रहा हूं कि जब मैं इतनी जो मुश्किलों से निकलकर आज मेरी मंजिल मैंने प्राप्त की है तो क्यों न आप भी अपनी मंजिल प्राप्त करें। दोस्तों हादसे सबके हो, साथ होते रहते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। मैं ये नहीं समझता कि ये इतनी बुरी कंडीशन मेरी थी, मेरे को इतने इतने काम करने पड़े, इतने पापड़ बेलने पड़े। मैं मेरे अंदाज में लगभग मेरे सभी भाई बहनों के साथ होता है, लगभग होता है। तो मैं उनको ये कहना चाह रहा हूं कि अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो कोई बात नहीं, घबराइए नहीं। आप इन समस्याओं का निदान करके, समस्या का निवारण करके दोस्तों आगे बढ़िए। आप अगर वहीं पे आप रुक गए ना तो दोस्तों मुश्किल तो आपके पहले से ही थी, और ज्यादा मुश्किल हो जाएगी। मैंने यही सीखा है, मुश्किल का मुंह तोड़ जवाब देके आगे बढ़ना मैंने सीखा है। उस टाइम पे मैं अंडे बेच के आता था, दस ग्यारह बारह भी बज जाते थे, ग्यारह भी बज जाते थे। तो मैं वहां पे शराबियों के सामने वहां पे अंडे बेचता था। लोग खूब कहते थे कि ये बच्चा जो है इसकी जिंदगी खराब हो जाएगी, ये अंडे बेचता है, क्या करेगा जिंदगी में, ये अंडे बेचता रहेगा यहाँ पे। तो मैंने उसी टाइम पे ठान लिया था कि मेरे को एक दिन कुछ न कुछ बन के इनके मुंह पे तमाचा मारना है। दोस्तों बड़ा दुख होता है ये बात बोलते मेरे को, लेकिन मैं आपको फिर मोटिवेट इसी में मतलब motivation मेरे ये क्लास लेने का ये जो ये लाइव आने का मोटिव ये मेन मकसद यही है, कम से कम अगर आपके साथ भी हो रहा है ना तो आप उस चीज से घबराइए मत, उस समस्या का हल निकालिए। दोस्तों घबराना, पीछे मुड़ना ये समस्या का हल नहीं है, उसका निवारण ढूंढिए दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों धीरे धीरे मैं थोड़ा सा समझदार हुआ, नौ दसवीं क्लास में हो गया। तो उस टाइम पे फिर मेरे को भी शर्म आने लगी कि मैं एक राजपूत क्षत्रिय कौम में जन्म लेके मैं अंडे बेचता हूं, तो मेरे को थोड़ा सा शर्म महसूस होने लगी। साथ में पढ़ाई जारी थी। उसके बाद में मैं मैंने अंडे बेचने से पिताजी को मना कर दिया, तो उन्होंने मेरे को एक सब्जी बेचने का बिजनेस चालू करवा दिया। मैं सुबह उठ के साढ़े चार बजे चार बजे उठ के जो सब्जी मंडी जाता, उसके बाद में सब्जी लेके आता, फिर सब्जी पूरे गांव में रेडी के माध्यम से पूरे गांव में सब्जी सब्जी सप्लाई करके और दस बजे घर आके तुरंत नहाना और उस टाइम में खाना खा के और तीन से चार किलोमीटर साइकिल से स्कूल में जाना, वापस आते खाना खा के फिर तुरंत सब्जी लेके पूरे गांव गांव ढाणी ढाणियों में सब्जी सप्लाई करके आना। फिर रात को आठ बजे आते थे, फिर आके पिताजी के पास दुकान पे उनकी हेल्प करवाना, दस बजे आते थे।
खाना खाता था, ग्यारह बज जाते थे, फिर बारह बजे तक पढ़ाई करता, फिर मेरे को नींद आ जाती। दोस्तों ये मेरे साथ ये ही जो हाल था, सब्जी वाला जो सिस्टम था, लगभग मैं बारहवीं तक ये मैंने किया। उसके बाद में मैं नीमराना की एक जो फैक्ट्री थी, मेरे जो रिलेशन में उन्होंने उस फैक्ट्री में वो काम करते थे, मैं भी वहां पे आया। उस फैक्ट्री में उस टाइम पे मेरी पगार जो थी चार हजार के करीबन थी। मैंने एक महीने काम किया उसमें दोस्तों, लेकिन वहां से मैंने एक इतनी बड़ी, मैंने एक महीने एक महीने काम किया, लेकिन वहां से दोस्तों मैंने मेरी जिंदगी भर की कमाई कमाई थी। मैंने कैसे कमाई दोस्तों, वहां पर एक बंदा मिला जिसकी सैलरी दस हजार थी उस टाइम पे, वो दो हजार आठ नौ की बात है, आठ की बात है, आठ या नौ की बात है। तो उस उस टाइम पे मेरे को मिलते थे साढ़े तीन चार चार हजार रुपए के लगभग, उसको दस हजार। मैंने पूछा भाई ये आपकी इतनी सैलरी कैसे है? तो उसने बताई कि भाई मैंने I T I कर रखी है और I T I के जो भी I T I holder हैं उनको दस हजार बारह हजार रुपए मिलते हैं। मैंने सोचा यार मेरे को भी I T I करनी है, और मेरे को ये भी पता नहीं था I T I क्या होती है, किससे होती है, कैसे होती है। मैं दोस्तों डायरेक्ट चला गया जयपुर। जयपुर जाने के बाद में भाइयों से पूछा और कई जो मेरे मित्र थे उनसे पूछा कि I T I क्या होती है, तो किसी को उस टाइम पे किसी I T I का नाम ही पहली बार सुना था, पता ही नहीं था उस टाइम पे I T I क्या है। तो मुश्किल से विवेकानंद I T I चौदह नंबर में वहां गया, वहां एडमिशन करवा दिया। भाई ने मेरा बहुत सपोर्ट किया, मेरे भाइयों ने थोड़ा सपोर्ट किया, बहुत अच्छा सपोर्ट किया, उनको मैं दिल से धन्यवाद देता हूं, उनको सैल्यूट करता हूं, मेरा इतना सपोर्ट किया, मेरा इतना सहयोग किया। मेरे माताजी मेरे पिताजी, उनको मैं प्रणाम करता हूं। ऐसे हालत हुए होते हुए भी उन्होंने मेरा इतना सहयोग किया, इतना मेरा सपोर्ट किया। दोस्तों फिर भी मेरी हिम्मत नहीं आ रही। वहां पे I T I में फीस थी उस टाइम पे मेरी चालीस हजार लगभग, लेकिन मेरे भाई ने मेरा खूब सपोर्ट किया, फीस उन्होंने भरी। लेकिन फिर भी मैं पार्ट टाइम में, मतलब मेरे रूम पे होते हुए भी मैं दुकानों पे जा जाके मैंने संपर्क किया, उनको बोला कि मेरे को मोटर वाइंडिंग का काम आता है और मैं मोटर वाइंडिंग जो है पार्ट टाइम में आपके कर सकता हूं। तो दोस्तों मेरे पिताजी ने जब हाथ भी कट गए थे, पैर भी कट गए थे, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने भी हिम्मत नहीं हारी। मैंने उनसे बहुत बड़ी सीख ली है। मेरे पिताजी के हाथ पैर दोनों कट गए थे, अंगुलियां कट गई थी, उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। वही सीख मैंने फिर से ली कि जब पिताजी ने हिम्मत नहीं हारी है तो अपने को तो बिल्कुल नहीं हारनी है। उनसे मैंने सीख ली और I T I के साथ साथ में थोड़ा बहुत दुकानों पे मैंने पार्ट टाइम जॉब भी किया। ऐसे करते करते I T I हो गई।
I T I complete की, कंप्लीट करते ही जयपुर मेट्रो के फॉर्म आए। जयपुर मेट्रो के फॉर्म आए, मैंने फॉर्म भरा, फॉर्म अप्लाई किया, एग्जाम लगी, एग्जाम दी। दो हज़ार बारह में मैंने एग्जाम दी जयपुर मेट्रो की और उसमें फर्स्ट टाइम मेरा सिलेक्शन हुआ, बड़ी खुशी हुई। लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि उस टाइम पे मेरे जो I T I की जो मार्कशीट नहीं आई थी, उस कारण से मेरा सिलेक्शन फिर से रुक गया। बहुत दुख हुआ। साथ में दोस्तों अचानक जो है मेरे नाक, जो नाक था उसमें अचानक ब्लड आना चालू हो गया, ब्लड नहीं रुक रहे थे। फिर से पैसे जुटाए, फिर से ऑपरेशन करवाया। ऑपरेशन थोड़े दिन बाद में, साल भर बाद में ये ठीक हुआ। उसके तुरंत बाद ऐसे करते करते दो हज़ार तेरह आ गई। तेरह में सबसे पहले मैंने नीम का थाना में वर्धा I T I join की। वर्धा I T I में दो, मैं ये आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, हौसला एक बहुत बड़ी चीज है। मैंने नीम का थाना की जो कोचिंग है वहां पे आ, मतलब मेरे दोस्तों से, स्टूडेंटों से पता लगाया कि नीम का थाना की कोचिंगों में एक घंटे के पांच सौ रुपये मिलते हैं, हजार रुपये भी मिलते हैं। उस टाइम पे मेरे को दो हज़ार तेरह में जो वर्धा I T I है चड़ा में है, नीम का थाना चड़ा में, तो उसमें सात आठ हजार रुपये दे रहे थे। तो मेरे को पता लगा कि कोचिंग जो होती है उनमें बहुत ज्यादा पैसे होते हैं। मैंने पता लगाया कि कोचिंगों में कैसे पढ़ाया जाता है। बिल्कुल कुछ भी नहीं पता था उस टाइम पे कि कोचिंग होती क्या है, कभी गया ही नहीं था मैं, कभी कोचिंग की शक्ल ही नहीं देखी थी मैंने, इससे कोचिंग होती कैसी है, क्या होता है कोचिंगों में। लेकिन धीरे धीरे मैं जो I T I में पढ़ाता रहा, तीन महीने पढ़ाया मुश्किल से मैंने, तीन से चार पांच महीने पढ़ाया मैंने वर्धा I T I में, ज्यादा से ज्यादा तीन चार महीने पढ़ाए। उसके बाद में मैंने कोचिंगों के चक्कर काटने शुरू कर दिए कि कोचिंगों का फंडा क्या होता है। दोस्तों पहली बार मैंने नीम का थाना कैटालिस्ट कोचिंग में डायरेक्ट गया मैं, और वहां पे मेरे दोस्त प्रेम मित्र जो नवीन जी भटनागर हैं और महेश जी सिराधना हैं और भी मेरे बहुत प्रिय गुरुजन हैं, उनके मैं संपर्क में आया और उन्होंने मेरे को सेवा का मौका दिया कोचिंग में पढ़ाने का। दोस्तों वो मेरी जिंदगी का अहम पड़ाव था। मैं सैल्यूट करता हूं नवीन जी भटनागर और महेश जी सिराधना, उनको मैं दिल से सैल्यूट करता हूं। उन्होंने मेरी अंगुली पकड़ के मेरे को कोचिंगों में पढ़ाना सिखाया। जिस बंदे को कभी कोचिंग की शक्ल तक नहीं देखी थी, वो बंदा कोचिंगों में टेक्निकल स्टूडेंटों को पढ़ा रहा था। मेरा पहला पड़ाव था और मेरे को खुशी हो रही है उस टाइम पे, बहुत खुशी हुई कि कि मेरे को भी अब चार से पांच सौ चार सौ से पांच सौ रुपए पर घंटे की क्लास के मिलेंगे। बहुत खुशी हुई उस टाइम पे मेरे को। और मेरी उस टाइम पे दोस्तों दो हज़ार तेरह चौदह की मैं बात कर रहा हूं, उस टाइम पे मेरी पांच पांच छह छह सात सात क्लास आती थी, छह छह क्लास आती थी।
तो इतने पैसे होते थे, मैं जैसे मेरे पिताजी को लाके देता था तो उनको बहुत खुशी होती थी, उनके आंखों में आंसू आ जाते थे कि बेटा इतनी कमाई अगर आप हमेशा करते रहोगे तो अपने घर की स्थिति बहुत अच्छी हो जाएगी और मैं तो इतना वो हो जाऊंगा कि वो इतने खुश होते थे कि बेटा मैं तो अब कभी खत्म ही नहीं होऊंगा। उनकी एक वो थी कि अगर आ, हमारी घर की हालत हो जाएगी तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी। बहुत अच्छा फील होता था उनको और मेरे को भी अच्छा फील होता था कि हमारे घर की स्थिति धीरे धीरे बहुत अच्छी होती जा रही थी। दो हज़ार चौदह में बिजली विभाग का राजस्थान अजमेर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड का फिर से एक पेपर लगा, उसमें फिर से मेरा सिलेक्शन हुआ। उसके बाद में दोस्तों अच्छे दिन कटते रहे, चलता रहा, लेकिन अचानक से दो हज़ार सोलह आई और उसने मेरी जिंदगी को फिर से तबाह कर दिया। दोस्तों अचानक से फिर से मेरी अपेंडिक्स फट गई और जिसको पता तक, मेरे को पता तक नहीं था मेरी अपेंडिक्स भी फट गई। डॉक्टरों के जैसे मेरे पेट में हल्का सा दर्द हुआ, डॉक्टरों को चेक कराया तो उन्होंने बोला आपके तो पथरी है। दो चार दिन हॉस्पिटलों में पड़ा रखा। जब मेरी हालत बिल्कुल नाजुक हो गई कि अब ये बंदा बचेगा नहीं, तब उन्होंने रेफर किया। मेरे भाई जिन्होंने भाइयों ने सपोर्ट किया, उन्होंने जो जयपुर एस एम एस हॉस्पिटल है उसमें मेरे को पहुंचाया। वहां डॉक्टरों ने तुरंत, उन डॉक्टरों को भी मैं दिल से धन्यवाद देना चाहूंगा, बहुत जल्दी से उन्होंने जांच वांच की और पता लगाया कि इनके जो है जो है इनके पूरे ब्लड में इन्फेक्शन हो चुका है, अपेंडिक्स फट के पूरे ब्लड में इन्फेक्शन हो गया है और इनकी बचने की कोई उम्मीद नहीं है, कोई आस नहीं है। लेकिन फिर भी मेरे भाइयों ने वो उनको बोला कि कोई दिक्कत नहीं है सर, कम से कम कोशिश तो करिए आप। उन्होंने कोशिश की और लगभग ये ऑपरेशन जो है आठ से नौ घंटा ऑपरेशन चला मेरा और पाँच सात आठ दस दिनों में उन्होंने छुट्टी दे दी। लेकिन घर जैसे आए दोस्तों फिर से समस्या, जो मेरे टांके थे उन्होंने में फिर से मवाद पड़ गई और फिर से नीम का थाना जो है सरकारी हॉस्पिटल में फिर से भर्ती करवाया गया। वहां पे दस से पंद्रह दिन फिर से इलाज चला। वहां पे डॉक्टर जो राकेश जी खेदड़ हैं उनको मैं दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं, उनको मैं प्रणाम करता हूं कि उन्होंने दिल लगन और अच्छी मेहनत के साथ मन लगा के उन्होंने मेरा ट्रीटमेंट किया और मैं फिर से स्वस्थ हुआ और फिर से मेरी गाड़ी लाइन पे आने वाली ही थी। इतने में फिर से एक भाई आया और उसने मेरे उससे कोई जानकारी वगैरह कुछ नहीं थी, लेकिन उसने मेरे पे अटैक किया और यहाँ पे से जो है ये पूरा हिस्सा जो है यहाँ से अलग कर दिया उसने, मेरे को इतना जोर से काटा कि ये पूरा हिस्सा अलग हो गया। जिस ये अंदर से ही दोस्तों यहाँ से ये पूरा जो जबड़ा जो होता है वहां से मांस टूट के लटक गया। फिर से मेरा ढाई तीन महीना इलाज चला। लेकिन दोस्तों मैं जैसे ही ठीक हुआ तो मैंने सोचा फिर से मेरे को मेहनत करनी है, फिर से मेरे को आगे बढ़ना है। लेकिन मैं जैसे तैयारी करता, दो से तीन घंटे तैयारी करता, लेकिन दोस्तों मेरे पेट में जो थे टांके जो थे अपेंडिक्स के जो टांके थे वो थोड़े ताजा ही थे, उनमें दर्द होता था, पढ़ा नहीं जाता था। लेकिन मैंने फिर से हिम्मत जुटाई और बोलते हैं ना, आप अगर मन में ठान लोगे ना ये मेरे को काम करना है, तो एक मैं बोलता बोलना चाहूंगा आपको, एक एनर्जी है, पॉजिटिव एनर्जी है जो आपका ऑटोमेटिक आपका सपोर्ट करेगी। चाहे आपके पेट में दर्द है, सर में दर्द है, कुछ भी है, अगर आप वो चाहोगे ना कि मेरे को ये करना है तो आप उस चीज को कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। फिर से मैं सात आठ घंटे दस घंटे पढ़ने लगा। फिर से दो हज़ार अठारह आई, सत्रह आई और सत्रह में दिल्ली मेट्रो का मैंने पहला एग्जाम दिया और उसमें फिर से सिलेक्शन हुआ। मेरे को बहुत खुशी हुई। लेकिन दोस्तों जैसे ही मैं ज्वाइनिंग लेटर आया और मैं ज्वाइनिंग के लिए मैं दिल्ली आया और दिल्ली जैसे ही पहुंचा तो मेडिकल वगैरह सब कुछ हो गया, सब कुछ ओके, कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन जैसे ही फिंगर प्रिंट जैसे मैच किया या अंगूठा मैच किया तो ये मैच नहीं हुआ। फिर से समस्या खड़ी हो गई कि आपका फिंगर मैच नहीं हो रहा है, तो आपको आपकी रिपोर्ट फोरेंसिक लैब में जाएगी। तो उसके बाद में अगर आप पॉजिटिव हैं तो दिल्ली मेट्रो कर्मचारियों ने बोला कि आपकी फोरेंसिक लैब में रिपोर्ट जाएगी और रिपोर्ट आने के बाद में आपकी ज्वाइनिंग करवाई जाएगी। दोस्तों फिर से दिमाग जो है वो स्ट्रेस में आ गया कि मुश्किल से अपना काम हुआ था, उसके बाद में ये हुआ, मुश्किल से दो तीन महीने निकाले। फिर से दिल्ली मेट्रो की दो हज़ार अठारह में हाँ सॉरी सत्रह में फिर से वैकेंसी आई और उनके अठारह में फिर से एग्जाम हुई। तो जैसे ही फिर से मैंने जो है कोशिश करी बढ़िया वाली और फिर से जो है दोबारा से एग्जाम दी दिल्ली मेट्रो की और साथ में बिजली विभाग की भी दोबारा से वैकेंसी आई। फिर से दिल्ली मेट्रो की मैं एग्जाम देके आया और उसके कुछ दिनों बाद में दो हज़ार अठारह में फिर से जो फोरेंसिक लैब में रिपोर्ट गई हुई है उसका रिजल्ट आया और पता लगा कि आपका फोरेंसिक लैब में आपका फिंगर मैच हो गया है और आपकी उन्नीस सितंबर की ज्वाइनिंग है। जैसे ही मैं दोस्तों उन्नीस सितंबर को, संयोग की बात देखिए दोस्तों, जैसे ही उन्नीस सितंबर को मैं आ, की ज्वाइनिंग डेट थी और उन्नीस सितंबर को मैंने ज्वाइनिंग करी और ज्वाइनिंग करने के तुरंत दो तीन दिन बाद में तेईस चौबीस सितंबर को राजस्थान बिजली बोर्ड का भी मेरा जो एग्जाम दी थी उसका भी रिजल्ट आता है और उसमें उसमें भी मेरा सिलेक्शन हो जाता है। थोड़ी दिन बाद में जो दिल्ली मेट्रो का एग्जाम दिया था उसका भी रिजल्ट आता है और उसका उसमें भी मेरा सिलेक्शन हो जाता है। दोस्तों तब मेरे को पता लगा कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव एनर्जी जरूर है जो आपका सपोर्ट कहीं ना कहीं करती है। दोस्तों जिंदगी में अगर आप मेहनत और लगन के साथ अगर आप आगे बढ़ोगे ना तो कोई माई का लाल नहीं है जो आपको आगे बढ़ने से रोक ले। दोस्तों मैं यही कहूंगा आपको, आप मेहनत करते रहिए, चाहे कितने भी परेशानी आए मेहनत करते रहिए, आपको एक दिन आपकी मंजिल जरूर प्राप्त होगी। दोस्तों यही मेरे साथ हुआ। आज मेरे पास दोस्तों चार चार पांच पांच ज्वाइनिंग लेटर हैं। जिस भाई को कोई डाउट हो कि सर आप तो फेंक रहे हैं कि आपके पास पांच ज्वाइनिंग लेटर कहां से आए हैं, तो आप मेरे से डायरेक्ट मेरा जो मेरे फोन नंबर है six three seven five seven five zero three four nine, मेरे व्हाट्सएप से आप जुड़िए और उस पर देखिए मेरे पास कितनी ज्वाइनिंग है। दोस्तों मैं ये नहीं करना चाह रहा कि मैं एटीट्यूड नहीं दिखा रहा आपको मेरे पास पांच पांच ज्वाइनिंग है, मैं ये बोलना चाह रहा हूं अगर आपके भी ऐसी कंडीशन है, ऐसी समस्याएं हैं तो आप प्लीज रुकिए मत, आगे बढ़िए। आज मेरी मां जिनको ऐसे ऐसे लोगों की तरफ देखना पड़ता था, जिनको मतलब जिनकी कोई वो वैल्यू नहीं थी, मतलब इतने वो इंसान जिनको मेरी माँ को इतना देखना पड़ता था, झुकना पड़ता है, और आज जैसे ही मैं अपनी मंजिल प्राप्त करी है ना दोस्तों, मेरी माँ उतनी खुश है, अपने आप को गर्वित महसूस करती है, बहुत ज्यादा खुश नसीब महसूस करती है। और उसका नतीज कारण जो कारण है वो यही है, मैंने अच्छी तरह से मेहनत करी और जो भी समस्या आई उसका हल निकाला, न कि पीछे हटा। तो दोस्तों आज यहीं तक, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप भी आज से लक्ष्य बना लीजिए, मेरे को इतने घंटे तैयारी करनी है तो करनी है, चाहे मेरे को कुछ भी करना है।
तो दोस्तों आपकी जो सफलता है, आपका जो फल है, आपका जो मंजिल है, उसको उस तक आपको पहुंचने में दुनिया की कोई भी ताकत आपको नहीं रोक सकती। और दोस्तों टेक्निकल कोई भी पोस्ट जो है, I T I C जो पोस्ट होती है, किसी भी डिपार्टमेंट में कोई वैकेंसी होती है तो उसके बारे में मेरे से आप राय बिल्कुल ले सकते हैं, बेझिझक ले सकते हैं। और ज़्यादा अगर टेक्निकल नॉलेज की जानकारी चाहिए तो मेरा YouTube channel electrician I T knowledge से आप जुड़ सकते हैं। Thank you दोस्तों, आज इजाजत दीजिए, आज यहीं तक। नमस्कार दोस्तों।